प्रेम मंदिर में पैराग्लाइडिंग। राधे राधे दोस्तों, तो मैं आज दोबारा आ गई थी प्रेम मंदिर में, क्योंकि मैंने उस दिन रात को देखा था तो मेरा मन था कि मैं प्रेम मंदिर को दिन में देखूं और लकीली मैं दोबारा मंदिर में पहुंच गई थी। रात की बात हो या दिन की, मंदिर में बहुत ज़्यादा भीड़ होती है। तो गाइस, जैसे मैं मंदिर के अंदर पहुंची, देखो यहाँ भी बहुत ज़्यादा भीड़ थी। हाँ, अभी लाइट्स वगैरह कुछ भी नहीं जली थी यहाँ पर। इसके बाद मैं जल्दी से आ गई गार्डन एरिया पे, क्योंकि मुझे देखना था दिन में ये कैसा दिखता है। रात को तो लाइट्स की वजह से अच्छा तो दिखता है गाइस, लेकिन उतना क्लियर नहीं होता। तो ये देखो राधा krishna की प्यारी प्यारी छवियाँ। और गाइस, प्रेम मंदिर की तो बात ही अलग है। मंदिर को बनने में 11 से 12 साल लगे हैं। हजारों कारीगरों की दिन रात की मेहनत और 150 करोड़ की लागत से बना हुआ ये मंदिर भव्य और सुंदर है, जो 2017 में जनता के लिए खोला गया था। और सच बताऊं, शायद काफ़ी सारे लोग होंगे जिन्हें रात को मंदिर बहुत सुंदर लगता है और वाकई लगता भी है, लेकिन मुझे दिन में ज़्यादा सुंदर लगा, बहुत ही प्यारा। तो मंदिर को देखते देखते मैं चली गई उस एरिया में जहाँ उस दिन गाइडी गाइस एक गेट लगा हुआ था, तो मैं अंदर नहीं जा पाई। तो आज मैं यहाँ अंदर चली गई थी क्योंकि मैं टाइम से आ गई थी। और ये देखो, और इन सब चीज़ों को अब मैं बहुत करीब से देख रही थी, बहुत अच्छा लग रहा था सच में। गाइस, यह मंदिर राधा krishna और सीताराम को समर्पित है। प्रेम मंदिर के पहले मंजिल पर तो आपको राधा krishna की प्यारी प्यारी मूर्तियां दिखाई देंगी और मंदिर की दूसरी मंजिल पर श्री राम और माँ सीता की मूर्तियां रखी गई हैं। इसी के साथ ही गार्डन में बहुत सारे फूल खिले हुए थे जो बहुत सुंदर लग रहे थे। उसके बाद मैं चली गई एक वीडियो बनाने, लेकिन यहाँ पर इन लोगों ने मेरी वीडियोस ख़राब कर दी थी, लेकिन मैंने फिर ट्राई किया और ये देखो वीडियो बहुत प्यारी बनी थी प्रेम मंदिर के साथ। जैसे मैं थोड़ा आगे पहुंची तो यहाँ पर krishna भगवान और राधा माँ की बहुत प्यारी प्यारी छवि को देखकर मेरा मन तो बहुत खुश हो गया था। गाइस, यहाँ पर राधा krishna की बहुत सारी मूर्तियाँ बनाई गई थी जो गोल गोल घूम रही थी, जिसे देख के मैं सच में बहुत खुश हो गई थी। और यहाँ पर गाइस कृपालु महाराज जिन्होंने ये मंदिर बनाया उनका नाम भी बड़े अक्षरों में लिखा गया है। अब आ गई थी मैं गोवर्धन पर्वत की तरफ। रात को तो देखा था हमने तो बहुत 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 सुंदर लग रहा था, लेकिन दिन में भी बहुत सुंदर लग रहा था। ये जो पहाड़ से पानी आ रहा था, नीचे krishna भगवान जी पर्वत को एक उंगली में थामे हुए थे। और ये सब देखकर तो सच में गोवर्धन पर्वत की कहानी दोबारा से याद आ जाती है कि कैसे श्री krishna भगवान ने एक छोटी सी उंगली में इतना बड़ा पर्वत उठा लिया था। और गाइस, मुझे नहीं पता था कि यहाँ पैराग्लाइडिंग भी होती है। वैसे पता नहीं है कितनी दूर से आए होंगे, जो भी हो मंदिर को ऊपर से देखकर इन्हें बहुत खुशी हो रही होगी। इतने सारे लोग, चमचमाता हुआ मंदिर और मंदिर के इतने करीब। आपको आज का ये व्लॉग कैसा लगा और मंदिर दिन में ज़्यादा सुंदर लगा या रात को, कमेंट्स करके ज़रूर बताना। मैं मिलती हूँ आपको एक और व्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।